सो फाइनली गाइस मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ रियल मी एक्स प्रो के बारे में जो की मेडरें सेग्वेंड में बहुत अच्छा स्मार्ट फोन होने वाला है क्योंकि 18,000 से 20,000 रुपे के रेंज में बहुत अच्छा चिपसेट और डिस्प्लेज फोन के अंदर प्रोवाइड किया जा रहा है और इस फोन का कैमरा भी बहुत अच्छा है और बैटरी भी बहुत अच्छा है तो यार इस वीडियो को पुरा एंड दख देखते रहें ये और चैनल पर नहीं है तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब कर लीजेगा और यार वीडियो बहुत इंटरस्टिंग है क्योंकि इस वीडियो के अंदर रियल मी एक्स प्रो की स्पेक्स के बारे में बात करेंगे प्राइजिंग के बारे में बात करेंगे और release date के बारे में तो without any further ado let's jump into the video start करते हैं सबसे पहले इस phone के display से तो यार इस phone का display बहुत अच्छा है क्योंकि इस phone के अंदर 90Hz का refresh rate वाला display देखनी को मिलेगा जो कि एक fluid display है और यार इस phone का display बहुत बड़ा है क्योंकि इस phone के अंदर 6.5 inch का display देखनी को मिलेगा जो कि full hd plus के resolution के साथ आएगा और super amoled का panel देखनी को मिलेगा इस phone के अंदर और यार इस phone का display एक full view display होगा जहां पे nose नहीं मिलेगा selfie के लिए pop up selfie camera इस phone के अंदर देखनी को मिलेगा और यार fingerprint के लिए in display fingerprint scanner इस phone के अंदर provide किया जाएगा बात कर लेते हैं प्रोसेसर के वारे में तो यार इस phone का प्रोसेसर बहुत अच्छा है क्योंकि इस phone के अंदर snapdragon 855 का chipset देखनी को मिलेगा जो की बहुत powerful chipset है और 2.86 gigahertz पे clocked है तो मतलब कि इस phone के अंदर Xiaomi OS का support देखनी को मिलेगा और बात करते हैं इस phone के RAM के बारे में तो यार इस phone का RAM भी बहुत अच्छा है 6GB 64GB और 6GB 128GB और 8GB 256GB का RAM इस phone के अंदर provide किया जाएगा बात कर लेते हैं camera के बारे में तो यार इस phone का camera बहुत अच्छा है क्योंकि इस phone के अंदर quad rear camera देखनी को मिलेगा जिसका primary camera होगा 64MP का और second camera देखनी को मिलेगा 13MP का ultra wide angle lens और third camera देखनी को मिलेगा 8MP का telephoto lens और fourth camera देखनी को मिलेगा 2MP का depth sensor बात कर लेते हैं front camera के बारे में तो यार इस phone का front camera भी बहुत अच्छा है क्योंकि इस phone के अंदर 32MP का AI pop-up selfie camera इस phone के अंदर provide किया जाएगा बात कर लेते हैं बैटरी के बारे में तो यार इस फोन का बैटरी बहुत अच्छा होने वाला है क्योंकि इस फोन के अंदर 5000 एमेज का बैटरी देखनी को मिलेगा जो कि बहुत अच्छा बैटरी है और इस फोन के अंदर 50 वाट का एक फास्ट चार्जिंग देखनी को मिलेग जो कि Wook Charging 4.0 को सपोर्ट करेगा और Type-C Port इस phone के अंदर प्रोवाइड किया जाएगा बात कर लेते हैं प्राइजिंग के बारे में तो यार Realme X Pro का प्राइजिंग होगा इंडिया के अंदर 18-20,000 रुपे के रिंज में तो यार इस phone का प्राइजिंग सही में ही बहुत अच्छा है क्योंकि इतना कम प्राइजिंग में बहुत अच्छा spec से इस phone के अंदर प्रोवाइड किया जा रहा है बात कर लेते हैं रिलीज एट के बारे में तो यार Realme X Pro का रिलीज एट होगा इंडिया के अंदर December के 3rd week पे जैसे कि मैंने आप लोग को पिछले वीडियो में बताया था तो यार इतना ही लीक्स निकल के आ रहे थें Realme X Pro के बारे में तो यार इस वीडियो के अंदर इतना ही I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आए तो गैस अगरे आप लोग को ये वीडियो पसंद आए तो यार इस वीडियो को लाइक कीजिए, सेर कीजिए और चैनल पे नए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को अन कर लीजिए तो मैं मिलता हूं मेरे नेक्स्ट वीडियो में